दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछे आज की सबसे पली कबर बिहार के बिजली उपवोक्ताओं के लिए बड़ी खुसकबरी 2022-23 के लिए बिजली दरों में नहीं होगी कोई बढ़ उत्री जिह राज बिदुद बिनायमक आयोग ने बिहार के बिजली उपवोक्ताओं को बड़ी रहत दी है आयोग ने वर्स 2022-23 के लिए बिजली के दरों के एलान कर दिया है नहीं दरों के मुताबिक राज में बिजली टरीप में किसी तरह का कोई परिवर्तर नहीं होगा समाप्त हो रहे वित्य वर्स का बिजली टरीपी लागू रहेगा वहीं फिक्स चार्ज में भी किसी तरह का बदलाव नहीं किया गिया है आपको बताते कि घाड़े को देखते वी बिजली कमपानी ने नए वित्य वर्ष 2022 ते इसके लिए बिजली दर में नो दसमलव नो परतिसद बढ़ोतरी का प्रस्ताव दिया था जिस पर बिहार बिदुद बियनामक आयोग ने कई स्तर पर जन सनुवाई के बाद आयोग ने स सिर सिन्ना ने बताया कि घारे लिए बिजली उपभुगताओं को रहत देते वे बिजली कमपानी को उस प्रस्ताव को अस्युकार कर दिया गिया है अगली बड़ी कबर बिपेसी ने 247 पदों को भरने के लिए निकाली वेकेंसी जाने कब से सुरू होंगे औलाइन अमिदर जा बिहार करमचारी चैन आयोग जल दी तिरतिया इस नातक इस तरिया सायोग तो परिच्छा के लिए बिगापन निकालेगा बिपेसी की और से सा पदों के लिए अभियारतियों से ओलाइन आविदल लिया जा सकता है अगली बड़ी कबर बिहार के पांच जिलों के केंद्रेवी दलयों में भरती कुछ पदों के लिए सीटेट है जरूरी जह बिहार के कई जिलों में विभिन केंद्रेवी दलयों में भरतिया निकली हु के वा TGT विज्ञान गनित वा अंग्रेजी के लिए इंटेर्वी दो अपरेल 2022 को सुबा नो बजे से होगी प्राथमिक सिख्चक कंप्यूटर इंस्ट्रक्शर गेम कोच वा काउंसिलर इंटेर्वी तीन अपरेल 2022 को सुबा नो बजे होंगे अधिक जानकारे के लिए आप स अगली बड़ी खबर अगली सब्ता जारी हो सकता बिहार बोर्ड मेट्रिक रिजल बिहार बोर्ड ओंलाइन डॉलाइन परदेख सकेंगे रिजल जिहां बिहार बोर्ड मेट्रिक रिजल अगली सब्ता जारे के जाने के समावना है बिहार बोर्ड का अच्छा दस प ayrचा में भाग लेने वाले अभियरती अपना रिजल बोर्ड की वेबसाइट बिहार बोर्ड ओलाइन डॉलाइन डॉरड Celsius चेERS चेक कर सकेंगे बिहार बोर्ड सुत्रों के अनुसार मेट्रिक टॉपर की कोपिया बोर्ड अप इस 26 मार्च तक पहुच जाएगी विसे विसे सिगु द्वारा कोपियों की जाच कराने के बाद टॉपर्स का इंटर्वू सुरू हो जाएगा इस हिसाब से देखे जाए तो अ बिहार के पूरो मुखी मंतरे राबडी देवी का कहना है कि मुकेश सहनी को अब लालो प्रसाद क्यों याद आ रहे हैं राज़त में मुकेश सहनी के लिए कोई जगा नहीं है पार्डी में पहले ही कई बड़े निसाद नेता महुजूद है बता दे कि कुई दिन पहले बि 32 में सोचना चाहिए था राज़त में उसकी अब नो इंटरी है बता दे कि बियाईपी प्रमू मुकेश सहनी की पाड़े के तिनों विदायक बिजेपी में सामिल हो गये हैं अगली बड़े कबर ग्रिया मंत्रे अमित सा 23 अप्रेल को आएंगे बिहार आज़ादी के अमरेत महसों में होंगे सामिल जगदीस पूर में होगा कायरकरम जेह भारते जनता पाड़े द्वारा देश भर के सतंदरता संगराम के नायोकों की जन स्तली पर आज़ादी के अमरेत महसों के तहत कायरकरम हो रहे हैं इसी स्रिंकला में 23 अप्रेल को भोजपूर के जगदीसपूर में बाबु कुवर सिंग की जनम स्तली पर भाइबे समारों होंगे इस से केंद्रे गिरे मंत्रे अमित सा सामिल होंगे आपको बदादी की स्कायरकरम को यादगार बनाने ददाइस की तैयारी के लिए प्रदेश एकदग्ड डाक्टर संजज जैसवाल के अधिक्ता में स्कुरवार को भाजपा के प्रदेश प्रदादीकारियों के एक महतपूर्ण बैठक वाड़े मुख्याले में हुई अगली बड़ी के पर बिहार बासियों को सोगाद सभी रासन करदारी परिवारों को पांच लाग तक मिलेगा मुप्तिलाज जैस बिहार बिधानसभा ने आगामे वित्यव वर्स के लिए स्वास्त विवाग के 161.34 करोड रुपे से अधिक की बजट अनुदान उधानिस से पारित कर दी बिधानसभा में स्वास्त मंत्रे मंगल पाड़ी ने बजट पर विच चर्चा का जबाब देती वे राज में करोना के दोरान स्वास्त विवाग द्वाग द्वारा उठाय गए कदम के चर्चा की उन्होंने म कुगेर और मौतिहारी में दो मेडिकल कॉलेज और बिध विस्तरू वाले अस्पताल की इसका अपना के जाने की घोसना की है इसके साथ बिहार के सबीर आसनकाड़ धारी परिवारों का पर्ति वर्स 5 लाग तक का मुब दिलाज होगा फलाल राज के ीब mg. 5 करोड़ लोगों को इसका लाब मिल रहा है अब बिहार सरकार अपने रासे से इसका लाब पर 4 करोड़ और लोगों को देगी स्वास्तमंत्री मंगल पाड़ी ने विदानसवा में इसके गोसना करते हुए कहा कि राज के लोगों को मुख्यमंत्री निदिस कुमार ने या एक और बहुत बड़ा तुफा दिया है अपरेल में सुरू हो रहे वितिया वर्स 2022-23 से या सुविदा मिलने लगेगी अगली बड़ी कबर बियार में लगतार तीसरी बार बड़े पेटरोल डिजल के दाम जानिया अब कितना करना होगा खर्च या देश के पांच राज्यों में विदानसवा चुना होने के बाद से पेटरोल डिजल की केमतों में लगतार बड़ोत्री हो रही है केमातों में बढ़ोत्री के कारण पहले से महंगाई से परेसान आम जनता की परेसानी और भी बढ़ गई है सुकुरवार को पेट्रोल और डिजल की केमातों में परती लिटर तकरिबान एक रुपे की बढ़ोत्री की गई है पेट्रोल के केमत में 82 पैसे और डिजल के केमत में परती लिटर 80 पैसे की विर्धी हुई है पेट्रोल और डिजल की नई दरे 25 मार्ज 2022 को सुबची बजे से परवावी हो चुकी है पिछले चार दिनों में डिजल पेट्रोल के केमत में हा तिसरी बार बढ़ोतरी हुई है व योगी आदितनात एक बर फिर उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री बन गए है। योगी समीत कुल बावन मंत्रियों ने भी इन पद और गोपिनेता के सपत ले। लगनों के एकना स्टेडियम में सपत गरन समारो का एजन हुआ। इसमें हजारों लोगों की भीड मौजुद र आपको वज़ादे कि स्याम योगी आदितनात ने बिहार के मुख्य मंत्रे नितिस कुमार से सपत गरन समारों में सामिल होने का अगरा किया था। अगली बड़ी कबर बिहार के लाल ने कर दिया कमाल जेल में रहते वे क्वालिफाई किया आयाटी जेम की परिक्षियां होस परिचा में के परिचा में बड़ी सपल्दा हासिल की है सुच ने जेम की परिचा में पुरी भारत में चवनवा रेंक हासिल किया है सुरज आब IIT रोड़की में दाखिला लेकर मास्टर डिगरी का कोर्स करेगा जानकारी के मताबिक सुरज के सबलदा के पिछे ततकालिन मंडल कारा सिकुमार पांडी के आहम भूमिका रही है कारा दीचक ने जेल के भीतर ही परिचा के तयारी के लिए सुरज को किताबे और नोट से समेद अने मैटरियल उपलब्द करा दिये थे इसके बाद सुरज ने जेल के भीतर तयारी किर्तिमान इस्ताबित कर दिया है सुरज ने 13 फर्वरी को पिरोल लेकर जैसे बाहर जाकर परिछा दी थी बाड़ी कबर मौसम ने क्या कन्फियूज कहीं तेज धूप तो कहीं धूंद बिहार में पुर्वी और पच्चिमी हवा के अलग-अलग परवाव से बने हालाथ पांच जिनों तक दिखेगा सर जहां बिहार का मौसम दो दिसा से चल रही है हवा के कारण आग में चोली वाला है पुर्वी हवा जहां हुमिडिटी बढ़ा रहा है वहीं पच्चवा हवा के परवाव से गर्मी सता रही है भागलपूर और गंगाग से सटे बिहार के पुर्वी इलाकों में जहां मौसम थोड़ा रात देने वारा है वहीं पट्ना से राज के अदिकानस चेत्रों में आस्मान से आग बरसène जैसे हालात है मौसम विवा के पुर्वानमान के मुताबिक आने वाले चार से पांच दिनों तक मौसम ऐसे बना रहेगा इस वनार रात और दिन के ताप्मान में कोई ख जिया स्वास्त मंत्र मंगल पाने ने कहा कि इस वर्स राज में 20,000 नर्सों की बहाली होगी अब ये 8,900 नर्सों की नियुक्ति प्रकिरादीन है इसी एक महिने में पुरा कर लिया जाएगा इसके बाद और बहालिया होगी विधान पर रिस्द में स्वास्त अब्दा परबंदन और समाज का लियान विवाग के बजट पर समयन वाद विवाद के बाद मंत्र मंगल पान्डे ने सरकार को उतर दे रहे थे उन्होंने कहा कि स्वास्त विवाद का काम चनोदी पूर्ण है हमेंसा अलाट मोड में रहना पड़ता है वर्स दो जर पांच के बाद राज में स्वास्त विवस्ता में सुधार हुआ है बिते 17 वर्सों में जैसा काम हुआ है वैसा आजादी के बाद से होता तो आज सुरत कुछ और होती उन्होंने कहा कि वर्तवान में जेनरल मेडिकल ओफिसर के मात्र 220 बाद बचे हैं उन्होंने स्विकार किया कि विसेज डाक्टर के करीब 3000 पद खाली है पर इसकी वज़ाची किस्कों का नहीं मिलना है जब डाक्टर मिलेंगे तवी तो उसकी न्यूक्ति होगी कहा कि विते तेन वर्सों में जेसे साथ बार डाक्टर के न्यूक्ति की गई है अगली बड़ी कबर बिहार बोड के इंटर कमपार्डमेंटल परिचा के लिए 26 मार्च आने आज से भरे जाएंगे फॉर्म ऐसे चातर भी हो सकते हैं सामिन जा बिहार विदाले परिचा सम्म के माइदम से उनलाइन आवेदन करना होगा बता दे कि विहार विदाले परिचा समयते ने इस वर्स इंटर के मुई के परिचा में सामिल नहीं और ने पाने वाले परिचात्रियों को भी कमपार्डमेंटल परिचा में बैठने के अनुमती परदान कर दी है इसका सबसे बोर्ड आव कॉंस्टेबल विहार ने परिचा के रिवाज सेडूल जारी कर दिया है पहले यह परिचा जनवरी महिने में आयोजित होने थी लेकिन कुछ कारणों से नहीं हो पाए थी CSBC बिहार, फोरेश्ट गार्ड और फोरेश्टर पदों के लिए होने वाले पेटी परिचा में सामिल होने के लिए कैंडिडेड CSBC.bihar.nic.in पर रिवाज सेडूल देख सकते हैं जानकारी के मताबिक, फोरेश्ट गार्ड पद के लिए 19 और 20 अपरेल को पेटी परिचा अजित की जाएगी, जबकि फोरेश्टर पदों के लिए 18 अपरेल को परिचा होगी अब ये अर्थियों को परिचा में सामिल होने के लिए निदारे समय पर पटना के संजय गांदी जेवी को दियान के गेट नमबर एक पर पहुचना होगा आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में और किन विभागों से भरती निकलनी चाहिए इसका जवाब आप हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताए